जाए तो आप पार्टी आगे नजर आ रही है। यानी ये कहना गलत नहीं होगा कि पंजाब में भगवंत मान और अरविंद केजरीवाल की जोड़ी पर लोगों ने भरोसा जताया। हालांकि तस्वीर जो है वो धीरे धीरे क्लियर हो रही है, लेकिन जो पूरी धुंधली तस्वीर है वो थोड़ी देर बाद क्लियर हो जाएगी। अब आपको सीधे काउंटिंग सेंटर लिए चलते हैं, जहां पर हमारे चैनल हेड सुंदर सोलंकी जी लगातार रुझानों पर नजर बनाए हुए हैं।
कंचन, जिस तरह की तस्वीर नजर आ रही है, यकीनन रुझानों को और ताजा जो रुझान है उसके लिए हम सीधे उत्तर प्रदेश का रुख करेंगे। हमारे सहयोगी, उत्तर प्रदेश की क्या स्थिति है?
सोलंकी जी, आपको बता दूं कि अभी भी लगातार बीजेपी ही रुझानों में आगे चल रही है। एक सौ इकतीस सीटों के साथ बीजेपी आगे और एसपी की बात करें जो टक्कर दे रही थी, लेकिन अब वो उनहत्तर सीटों पर रुकी पड़ी है। और बीएसपी अभी भी दो, दो सीटों पर आगे चले, जबकि कांग्रेस का यहाँ पर खाता तक नहीं खुला अभी तक भी।
ये बड़ी चीज है, बड़ी चीज है ये कंचन। तीन सीटों का डिफरेंस नजर आ रहा है साफ रुझानों में। उत्तराखंड का रुख करेंगे, जहां की तस्वीर लगातार ये बनती रही कि बीजेपी आगे रहेगी कि कांग्रेस आगे रहेगी, और रुझानों में क्या स्थिति है नैना?
बिल्कुल सोलंकी जी, हम आपको बताना चाहेंगे कि उत्तराखंड में बीजेपी को 24 और कांग्रेस को 19 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है और अभी भी आपकी वहां पर खाता नहीं खुली हुई है। और।
ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, पांच सीटों का अंतर साफ नजर आ रहा है। पंजाब की स्थिति की साफ बात कर लेते हैं, क्या स्थिति है पंजाब में?
जी जी बिल्कुल, पंजाब में जो तिरालीस सीटें हैं वो आपकी तरफ रुझान बढ़त में है और कांग्रेस 18 सीटों के साथ बढ़त बनाए हुए है, जबकि अकाली और बसपा का जो गठबंधन है वो 10 सीटों से आगे बढ़ रहा है और अन्य के खाते में एक सीट आती हुई नजर आ रही है।
आम आदमी की जिस तरह से बात हो रही थी, एग्जिट पोल जिस तरह से बता रहे थे, कहीं ना कहीं उसी तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। गोवा की स्थिति की बात कर लेते हैं, लक्ष्मी क्या अपडेट है?
जी बिल्कुल, गोवा में सभी सीटों पे सीटों के आ चुके हैं रिजल्ट और उसमें है कि कांग्रेस आगे है, कांग्रेस को 20 सीटों पर आगे है और बीजेपी जो है वो 14 सीट पे है।
बीस और चौदह का ये जो अंतर है, ये एक बड़ी बात है। कांग्रेस की वापसी होती हुई दिख रही है। मणिपुर की स्थिति बताइए काजल।
सर, मणिपुर में अभी तक 25 सीटों पर रुझान आ चुके हैं, जिसमें बीजेपी 18 सीटों पे अपनी बढ़त बनाए हुए है और कांग्रेस एक पे, बाकी अन्य के खाते में छह सीटें गई हैं। मणिपुर में बीजेपी बड़ी पार्टी बन के उभर रही है।
ये अच्छी खबर बीजेपी के लिए। चारों तरफ से जिस तरह से एग्जिट पोल बता रहे थे, कहीं ना कहीं रुझान उसी तरफ से जाते हुए। पंजाब की स्थिति की बात कर ले, हमारे सहयोगी इनपुट एडिटर है डॉक्टर थानेश्वर शर्मा, पंजाब को बड़ी करीबी से देखते हैं। किस तरह से अगर आम आदमी पार्टी की जिस तरह से सौ सीटें की जो एक बात कही जा रही थी, अब जो रुझान आए हैं उनसे क्या तस्वीर साफ होती नजर आ रही है?
देखिए, अभी तक के जो रुझान आ रहे हैं उसमें तो आम आदमी पार्टी अभी सतासठ सीटों पर बढ़त बनाए हुए है, कांग्रेस 26 सीटों पर है और अकाली दल 10 सीटों पर बढ़त बनाए हुए है। सबसे बड़ी बात यह है कि यहां सबसे ज्यादा लड़ाई सेकंड पोजीशन के लिए चल रही है। अकाली, अकाली बसपा गठबंधन सेकंड पोजीशन पे आता है कि कांग्रेस सेकंड पोजीशन पे आता है। अब आम आदमी पार्टी का जो पहले यहां इतना नाम नहीं था, लेकिन इस बार आम आदमी पार्टी ने जिस तरीके से बढ़त हासिल की है वो अपने आप में काबिल तारीफ है। जिस तरीके के रुझान आ रहे थे हमारे पास, एग्जिट पोल, हमारे पास एग्जिट पोल से जो नतीजे निकल के आ रहे थे, एग्जैक्ट अभी तक के जो रुझान है, जो कि पहले कहते हैं कि बैलेट पेपर खुलते हैं, बैलेट पेपर की काउंटिंग हुई है, अभी ईवीएम खुलनी शुरू हुई है, अभी रुझान है, रुझान पे अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। अब जैसे जैसे नतीजे आने शुरू होंगे तब कुछ कह पाएंगे हम लोग।
लेकिन ये रुझान एक बड़ा इशारा करते हैं कंचन, एक बड़ी तस्वीर साफ करते हैं। लगातार एग्जिट पोल को लेकर ये बात होती रही, उस पर सवाल उठते रहे, लेकिन अब जिस तरह के रुझान है कहीं ना कहीं वो स्थिति, वो तस्वीर वही बनती नजर आ रही है। पंजाब की बात करें तो आम आदमी पार्टी को जिस तरह से सौ के करीब सीटें दी जा रही थी एग्जिट पोल में, वो स्थिति कहीं ना कहीं बहुमत की तरफ आम आदमी पार्टी को ले जाती नजर आ रही है। कंचन।
तो बिल्कुल सही आपने सोलंकी जी कहा कि यहाँ पर आम आदमी पार्टी बढ़त बनाती भी नजर आ रही है बहुमत की ओर, लेकिन वहीं गोवा, गोवा की जो स्थिति है, गोवा की स्थिति थोड़ी सी यहाँ पर बदली भी नजर जरूर आ रही है। यहाँ पर सुंदर सोलंकी जी, सबसे बड़ी बात यह है कि यूपी देवबंद में बीजेपी आगे चल रही है।